हाय गाइस, मेरा नाम है अभय राय और ये मेरा यूट्यूब पे पहला वीडियो है, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपने टॉपिक पे, जो कि है Royal enfield. आज हम Royal enfield के बारे में जानेंगे कि कैसे ये company इतनी बड़ी company हुई। Royal Royal enfield एक साइकिल बनाने वाली company है जिसका नाम था the Enfield cycle company limited of Redditch. Royal enfield motorcycle सबसे पहले रॉबर्ट वाल्कर स्मिथ द्वारा बनाई गई थी, लेकिन इस company का इतिहास इससे भी बहुत पुराना है और इसके पुराने इतिहास की तरह इस मोटरसाइकिल का डिज़ाइन भी बहुत पुराना है। 1851 में जॉर्ज टाउनसेंड ने अपनी सुई बनाने वाली company ग्रीबी वर्क्स को बंद कर दिया था, लेकिन उसके बाद उसके बेटे जॉर्ज जे आर और उसके भाई ने उसी company से बॉन्सेकर्स नाम की एक पहली साइकिल बनाई, लेकिन 1819 में यह company आर्थिक रूप से कमज़ोर हो गई और इन्हें the financier of Birmingham company से मदद लेनी पड़ी, लेकिन यह पार्टनरशिप ज़्यादा देर ना चल पाई और अठारह सौ छियानवे में यह company एक नई company बनी जिसका नाम the new Enfield cycle company limited पड़ा और इसने 1901 यानी 1901 में पहली Royal enfield BIKE बनाई। फिर 1914 में यानी वर्ल्ड वार फ़र्स्ट जब शुरू हुआ तब ब्रिटिश वार डिपार्टमेंट इस company को मोटरसाइकिल बनाने का एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट दिया। साथ ही इंपेरियल रशियन गवर्नमेंट ने भी इस company को मोटरसाइकिल बनाने का एक कॉन्ट्रैक्ट दिया। ये दोनों कंट्री अपने आर्मी के लिए यह BIKE बनवाना चाहते थे और इसके बाद इस मोटरसाइकिल की पॉपुलैरिटी बढ़ने लगी। फिर इंडियन गवर्नमेंट अपने आर्मी और पुलिस के लिए भी 800 Royal enfield BIKE मंगाई 1855 में। फिर इंडियन गवर्नमेंट ने और मोटरसाइकिल की मांग की। पहली मांग को पूरी करने के लिए करने के लिए काफ़ी परेशानियाँ आई थी Royal enfield की company को, इसलिए company ने भारत में असेंबली यूनिट लगाने का निर्णय किया। मद्रास यानी कि जो अब चेन्नई है, वहाँ पे सबसे पहले Royal enfield बनाना शुरू हुआ। इसके बाद इनफील्ड पुलिस को मिलने लगा, जिसके बाद लोगों में इसका क्रेज सर चढ़कर बोलने लगा।
लोगों को, लोगों का क्रेज देखकर Royal enfield यूके ने भारत में enfield इंडियन लिमिटेड नाम से एक सहायक company बनाई और मद्रास, जो कि अब चेन्नई हो गया है, में फैक्ट्री स्थापित कर ली। उस समय राजदूत जावा खूब बिकती थी। इसके बावजूद enfield का क्रेज साथ साथ चला। कुछ समय बाद यूके में enfield company दिवालिया हो गई। उसके बावजूद इंडिया में Royal enfield BIKE बनना जारी रहा। 1990 में आइसर, जो कि ट्रैक्टर बनाने वाली company थी, उसके मालिक सिद्धार्थ लाल ने Royal enfield company में 26 परसेंट की हिस्सेदारी ले ली। भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाली BIKE क्लासिक का जन्म नवंबर 2009 में हुआ। enfield आज सालाना चार लाख पचास हज़ार BIKE दुनिया भर में बेचती है। तो इसी के साथ enfield का इतिहास ख़त्म होता है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Goodbye.